गुद्वर्णिंग मिद्धर्थी मित्र, कौक्षा आट में इकाई दस, जिनका शिर्षक है अंदाज अपना-पना, अंदाज अपना-पना, जो इकाई है, इसका साहित्य प्रकार है, वाद विवाद, वाद विवाद में आप जानते हैं कि, एक विशय में पक्ष और इपक्ष दोनों ही बाते करते हैं, अंदाज अपना-पना, अपने आप, आप अपने विचार, कोई भी विशय पर अपने आप अपने विचार अजू करते हैं, उनकी बात की गईये इसमें, किसी भी विशय के सबन में तर्कपूर्ण सोचना या चिंतन करना मनन करते हुए अपनी बात को प्रकट करना तार्किक चिंतन कहलाता है कोई भी विशय हो इस विशय के सबन में तर्कपूर्ण सोचना और उस विशय पर चिंतन करना मनन करते हुए अपनी बात को प्रगट करना एक तार्किक चिंतन कहलाता है तार्किक चिंतन वेग्यानिक अभिगम पर आधारित वेक्ति की सोच विचार करने की एक मानसिक प्रक्रिया है वेग्यानिक अभिगम के जरिये तार्किक चिंतन एक वेक्ति की सोच विचार की एक मांसिक प्रक्रिया है इस मुक्त चिंतन में वेक्ति अपने जीवन के अनुबव मान्यता और द्रश्टिकोन का उप्योग माहेती का प्रुथकरन करने के लिए करता है इस मुक्त चिंतन में वेक्ति अपने जीवन के अनुबव मान्यता और द्रश्टिकोन का उप्योग माहेती का प्रुथकरन करने के लिए करता है और माहेती की सत्यता तक पहुच कर नीने लेता है किसी भी विशय के सबन्द में कुछ चिंतन या मनन करते हुए अपनी बात को प्रगट करना एक प्रकार का तार्किक चिंतन कहलाता है वेग्यानिक अभिगमों के आधारित पर इस कोई भी वेग्ति की सोच विचार करने की जो प्रक्रिया होती है प्रस्तूतिकाय में तार्किक चिंतन के बहु आयामी सोच का विकास विस्तार्श हो ऐसी वेविद्यपूर्ण कुछ अभ्यास रखे हुए है तो आएए पढ़ते हैं ऐसी एक सुन्दर और रोचक वाद विवास सैलिंग में लिखा होया अंदाज अपना अपना जिसमें दो प्रकार है दिमागी दोड तर्क की लगाम कल्पना के गोडे तर्क की लगाम और दिमागी दोड में आप क्या क्या करते हैं उनके बारे में सोचना है विचारना है और बाते करनी है तो सबसे पहले इसमें दिमागी दोड है भावेज भाई वकिल है वह अपनी पतनी लीना और पुत्र वरज के साथ सुरत में रहते हैं छोटा परिवार सुखा आदार होता है उनका जीवन भी खुश्याल था एक बार दिपावली की छुटियों में भी तिनों अमबाजी गए चार दिन बाद वापस आकर देखा तो चौक गए उन्होंने देखा कि घर के बाहर जो बगीचा है इसके पेड़ पोदे के कई फू लिना और व्रज की तस्वीरे भी निचे गिर गए थी और टूट गए थी विद्यार्थी मित्रों भावेजबाई वकिल थे वह अपनी पत्नी लिना और पुत्र व्रज के साथ सुरत में रहते है और उनका मानना है कि छोटा परिवार सुखा आदार होता है उनका जीवन ख फुशाल था एक बार दिपावली की चुटियों में वो तीनों यानि की लिना पुत्र व्रज और वावेजबाई अमबाजी गुमने गए चार दिन के बाद वो वापस सुरत जाते हैं और चौक गए उन्होंने देखा कि गर के सामने जो बगीजा था बगीचे में जो और व्रज की जो तस्वीरे निचे गिर गए थी और टुट गए थी तो नन्हे मुन्ने बच्चो ऐसा क्यों हुआ होगा वे समझ नहीं पाए आप बड़े अकलमंद है आप ही उन्हें बताए कि ऐसा हुआ क्यों होगा तो विद्यार्थी मित्र आप अपनी मौलिक भाषा क अनुसार उस पर अपनी दिमागी दोर लगाए और उनका आंसर देने की कौशिस करें मैं जानता हूँ का आप उनका आंसर दे सकते हैं लेकिन इनसे पहले उनका आंसर मैं आपको देता हूँ ऐसा क्यों होगा होगा तो बच्चों सुनो तो बावेज भाई के घर की हालत दे भी गर में आ गई होगी, भुकम का हलका सा जटका आया होगा, खिड की खुली रह गई होगी, दर्वाजा खुला रह गया होगा, चोर आया होगा और जल्द बादी में कुछ चुरा कर चला गया होगा, बड़े चुहने अंदर गुश कर सरारत की होगी, विद्यार्थी मित्र ये उनके अपने विचार है आप अपने तरीके से उनका आंसर दे सकते हैं और दिमागी दोड़ में दुसरा है परेजबाई किसान है उनकी पत्नी हिरल बेन नर्स है एक दिन सुबह सुबह हिरल बहन ने पाने के नल के नीचे जल्द बादी में एक मटका रखा बाद में नल चालू किया और रस्वय गर में चाय बनाने चली गए चाय बनाने के बाद जब वापस आकर देखा तो मटका खाली था उसमें पाने नहीं था हिरल बहन अपने आप हसने लगी और उन्हें मेरे समझदार दोस्त अब आप ही बताए कि ऐसा क्यों हुआगा तो मेरे समझदार दोस्त हिरल बहन के मटके में पानी नहीं आया होगा क्योंकि हिरल बहन ने नल में पानी बंद हो गया होगा मटके में दरार होगी मटके के पैद में छेद होगा मटका ठिक नल के निचे नहीं रखा होगा मटके पर गलती से डखन रख दिया होगा मटका उल्टा रखा होगा उनका आंसर यही आता है आप भी अपने विचार से उनका आंसर देने की कोशिस करें उनके बाद है, सेजल दो गमले लाई, इन में तुलसी के पोदे थे, दोनों पोदे लंबाई, चोड़ाई और उन्चाय में एक समान ही थे, एक महने के बाद दूसरे गमले का पोदा बड़ा हो गया, जबकि पहले गमले का पौधा अब भी इतना ही था जितना एक महने पहले मेरे बोले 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 बाज बेजाबाद दोस्त ऐसा कैसे हुआ होगा क्या आप बताए तो सेजल दो गमले लाई होगी इन में तुलसी के पौधे से जलने लगाए दो पौधे यानि कि दोनों पौधे में लंबाई चोड़ाई और उन्चा एक समान थी एक महने के बाद दूसरे गमले का पौधा बड़ा हो गया जबकि पहले गमले का पौधा अब भी इतना था जितने एक महने पहले का था तो मेरे बोले बोले बेजाबाद दोस्त ऐसा कैसे हुआ होगा आप ही बताइए तो ऐसा कैसे होगा तो सेजल के पहले गंबले का पौदा नहीं बढ़ा क्योंकि वह गंबले का पौदा प्लास्टिक का या नकली होगा इनमें पाने की कमी रह गई होगी इसे जरूरी हवा और प्रकास नहीं मिले होगे किसी ने पौदे को काड़ दिया होगा पौदे के गंबले से मिटी निकाल दी गई होगी गंबले में उचित खाद नहीं डाली होगी अब ये थे दिमागी बोड के अब तर्क की लगा कलपना के गोड़े तो तर्क विचार करना एक अलोकिक शक्ती है आप तार्किक चिंतन करते हैं तो ऐसा क्यों होगा इस प्रकार आप तर्क करते हैं और एक अनोकी कलपना के जरीए ही आप क्या क्या कर सकते हैं अगर आपके दिमाग में तर्क आती है और आप कलपना के गोड़े की तरह लगाम करते हैं तो आप यही से कही भी जा सकते हैं और कुछ भी कर सकते हैं तो उनका उधारन देखें आप साइकिल पर स्कूल जा रहे हैं रास्ते में देखा तो एक आदमी हाथ हिला कर आपको रुकने का इशारा कर रहा था आप साइकिल लेकर स्कूल जा रहे हैं रास्ते में देखा तो एक आदमी आपको हाथ हिला कर क्या करता है रुकने का इशारा करता है इशारा कर रहा था आप रुके उन्होंने इशारा किया आदमी ने इसलिए साइकिल लेकर आप स्कूल जा रहे थे और उन्होंने मदद य उसने कहा कि बगल वाले गाव में मेरा जाना जरूरी है जो आदमी हाथ से इसारा कर रहा था वो आदमी कहता है कि मुझे पास में बगल वाले गाव में जाना जरूरी है आपने उस आदमी को साइकल पर बिठाया और पास वाले गाव तक पहुचाया आप इस आदमी को अपनी साइकल पर बिठाते हैं और पास वाले गाव में पास वाले गाव तक पूचाया आपने वहाँ उसको पहुचाया वहाँ जाकर आपको पता चला कि वहाँ एक जादूगर का कारेकरम होने वाला है आप पासवाले गाव में जाते हैं और वहाँ जाकर आपको पता चलता है कि उस गाव में एक जादूगर का कारेकरम होने वाला है क्या एक जादूगर का कारेकर्म होने वाला है और वह आदमी उसका सहायक था जिस आदमी को आप सायक्ल में बिठा कर उस गाव में लाते हैं वही आदमी जादूगर में काम करने में उनका सहायक था उस आदमी ने आपको जादू के खेल देखने का अनुरोद किया जो आदमी को आप साइकल पर बीठा कर वहाँ ले गए थे गाव में वो आदमी आपको कहते बाई मेरे साथ मैं आपको जादू जादू देखने का अनुरोद किया पर पाट साला पोहतने में देरी हो जाएगी, वह सुचकर आपने मना कर दिया, उन्होंने आपको कहा कि मेरा जादूगर देखिए जाएगे, लेकिन आपने मना कर दिया, कि भाई मुझे स्कूल जाना है, मुझे देरी हो जाएगे, इसलिए आप मना करते हैं, उस आदमी ने स पार शाला पहुंचने में देरी हो जाएगी वह सोचकर आपने मना कर दिया उस आदमी ने सारी बात जादुगर को बताई जादुगर खुश होकर आपको एक करामती चस्मे दिये और कहा कि इसे पहने से तुम सबको देख पाओगे और कुछ भी कर पाओगे तुम्हे कोई द करामती चस्मे देता है और यह कहता है कि इसे पहने से तुम सबको देख पाओगे और कुछ भी कर पाओगे जादुगर आपको करामती चस्मे देता है और कहता है कि इस चस्मे पहनकर आप कुछ भी कर पाओगे आपको कोई देख नहीं पाएगा तुम्हे कोई देख नहीं वापस अपने घाव की पार्षाला में आए, वहां से घर गए, दुसरे रोज नहा दोकर आईने के सामने अपने चस्में पहने, आईने में देखा तो सच मुच्छ आप गायब हो चुके थे, आप चस्मा लेकर कहा जाते हैं, पार्षाला में जाते हैं, पार्षाला से आप घ कर जाते हैं। दूसरे दिन रोज नहात दोकर आइने के सामने आप खड़े रहते हैं और चश्माँ पहनते हैं तो हकीकत में सच मुझे आप गायब हो जाते हैं। अब बताए। अब आप हमें жिवा उतकि आप कहा कहा जाएंगे और क्या क्या करेंगे अगर आप वहाया और करामी चस्मे हैं अगर आप सच्मुच गायब हो चुके हैं तो क्या करोगी ये मुझे बताइए तो जादुई चस्मा पहन कर मैं हलवाई की दुकान पर जाकर मनमानी मिठाए खाऊंगा मुप्त में फिल्म या नाटक देखूंगा मुप्त में जादु के खेल देखाऊंगा फूल जारिस से फूल तोड़ दिलाऊंगा और पेट पर बैटकर फल तोड़कर खाऊंगा पडोशी के गर की सारी चीजे इधर उधर रखकर उन्हें डराऊंगा ऐसा आपका विचार है इस प्रकार का उनका आंसर आता है पूरे दिन की पढ़ाई और खेल खुद के बाद रात को आपकी आख लग गए निंद में आपने एक सपना दिखा आप गुमते गुमते बहुत दूर निकल गए आप नदी पहाडों के अध्भुत सौंदरे में लिन हो गए आपको पता भी न चला और आप चलते चलते जं अपने इस्वर को याद किया और कहा कास मेरे पास पंची की तरव पंक होते तो तभी चमत कार हुआ और आपके हाथ की जग पंक उगाये आप उड़कर वापस गर आए आप बड़े खुश थे, चान भी बची और पंक भी मिल गए, सपना तुटा, आपने निन से आखे खुली, आपने पाया कि आपको हकिकत में हाथों की जगह पंक मिल गए है, मेरे परिंदे दोस्त अब बताए कि आप कहा कहा जाएंगे और क्या क्या देखेंगे, मेरे परिंदे दोस्त अब आप बताए कि आप कहा कहा जाएंगे और क्या क्या देखेंगे, उड़ने के लिए पंक मिल जाने पर आप कहा कहा जाएंगे, तो उनका अंसर है, मैं आस्मान में बादल के पास जागर उन्हें देखूंगा, मैं पक्षियों से मित्रता करूंगा, मैं पक्षियों के साथ उड़ने की सर्थ लगाऊंगा, मैं उड़कर बाजार से चीजे ले आऊंगा, मैं पेडों पर बैठ कर फल तुड़कर खाऊंगा, मैं पहाडों पर जाकर आनन्द मनाऊंगा, मैं दूर रहने वाले मित्रों के घर जल्दी पहुँच जाऊंगा, मैं जंगल में जाकर सेरों तथा भागों को नजदिक से देखूंगा, अब इस बार आपकी एक अनोखी कसोटी होने वाली है, क्योंकि इस बार आपकी मज़ेदार और अनोखी कसोटी होने वाली है, एक बड़ा जहाज आपको निर्जन द्विप पर ले जाने वाला है, वहाँ केवल मिटी, कंकर्ड, पत्थर, पहाड, आदी और समुद्र पानी है, मेरे बुद्धिमान दोस्त वहाँ एक हफ्ते तक सुख चैन से रहने के लिए आप अपने साथ क्या-क्या ले जाएंगे, उनकी सुची बनाईए, अब आपकी एक अनोखी मज़ेदार कसोटी होने वाली है, एक जहाज है, आपको एक निर्जन दीप पर ले जाने वाला है, वहाँ केवल मिट्टी है, कंकड है, पत्थर है और समुद्र पानी है, अब मेरे बुद्धिमान दोस्त आप एक हफ्ते तक वहाँ सुख चैन से रहने के लिए आपके साथ वहाँ क्या-क्या ले जाएंगे, उनकी सुची आप अपनी मोलिक भासर में बताईए, तो आपको निर्जन दिप पर सुख चैन से रहने के लिए हम अपने साथ क्या-क्या ले जाएंगे, तो बताईए कि हमें निर्जन दिप पर सुख चैन से रहने के लिए आपके साथ यह यह चीजे होनी चाहिए, तो आप वहाँ सुख चैन से रह सकते हैं, सबसे पहले तो क काफी कपड़े ले जाएंगे आप वहां सुक चैन से रहने के लिए आपके पास काफी कपड़े होने चाहिए उनके बाद खाने के लिए बिस्किट पोपकॉर्ण सेव आधी सुके खादे पदास ले जाएंगे आप खाने के लिए अन्य कोई चीज ले जा सकते हैं वहां खान किचिद में बिस्किट, पॉपकॉर्ण, सेव, आधी, सुके, खादे पदात आप अपने साथ ले जा सकते हैं, बादाम, काजू, अंजीर, फल, आधी, मेवा ले जाएंगे, आपके साथ बादाम भी ले जा सकते हैं, काजू भी ले जा सकते हैं, अंजीर, फल, आधी, मेवा ले जा सकते हैं एक श्टॉग भी ले जाएंगे उस पर खाना बनाने के लिए हम कुपर आटा दाल चाफल अब अबस यह अबर घॉज ले जाएंगे आपको खाने का नो पीने का पानी भी ले जाएंगे एक हफ्ते तक आपको पीने का पानी की जरूरत पड़ेगी इसलिए एक हफ्ते चक चले इतना पीने का पानी भी आप अपने साथ ले जाएंगे हम क्रिकेट का सामान कैरम, सत्रंज, फुटबॉल और टैनिस खिलने की स्टिक तथा बॉल ले जाएंगे आप वहाँ आपको खिल करने के जो गोई साधन है वो आप आपके साथ ले जा सकते हैं जैसे क्रिकेट का सामान, कैरम, सत्रंज, फुटबॉल और टैनिस खेलने के लिए स्टिक तथा अन्य बॉल आप अपने साथ ले जा सकते हैं। पढ़ने के लिए रोचक और ग्ण्यानवर्दक पुष्था के भी आप अपने साथ ले जा सकते हैं। वहाँ आपको एक हफ्थे तक वहाँ रुकना है, सुप्चन से रुकना है, तो आप पढ़ने के लिए रोचक पुष्था के और ग्ण्यानवर्दक पुष्था के आप अपने साथ ले जा सकते हैं। एक कौपी ले जाएंगे जिसमें एक दिप उस दिप पर मिलने वाली वनस्पतिया, वहाँ के पक्षियों, प्राणियों के बारे में प्राप्त जानकारी लिखेंगे। बंदुग भी आप निर्जन दिप पर एक हप्ते तक रहने वाले सुक्चन से तो आपको अपनी रक्षा के लिए अपने पास एक छोटी सी एक बंदुग आप अपने साथ रक्षा के लिए ले जा सकते हैं। विद्यर्थी मित्र ये हमारे अंदाज अपना अपना में एक दिमागी दोड़ था और दुसरा तर की लगाम और कल्पना के गोड़े की। मैंने आपको यहाँ जानकारी दी अब मैं क्यों मानूं उनकी बारे में आप जानते हैं अब मैं क्यों मानूं कुछ विज्यापन में प्रकासित खास विधानों को गोर से पढ़िए और उस पर वाद विवात कीजिए। विज्यापन आप कुछ विज्यापन में कुछ बातें बताई हैं और प्रकासित थे तो उस पर गोर से उसे पढ़िए और उस पर वाद विवात कीजिए। पहला है अब नए पैक में पहला है अब नए पैक में उनके बारे में आप अपनी भाषा में वाद विवाद किजिए तो यह विज्ञापन है विज्ञापन में प्रकाशित कुछ खास विदान है उनके बारे में गोर से आप पढ़िए और उस विशे पर आप वाद विवाद किजिए तो अब नए पैक में तो उनके उनका आंसर आप वाद व्याद करते हैं तो हम खरिन देगे क्यों हम खरिन देगे क्यों उनके बारे में दूसरा है नए पैक आकरशक है नए पैक टिकाओ है वस्तु का दाम भी पहले से कम है वस्तु की गुणवत्ता में भी सुधार ह हुआ है अब नए पेक में तो उनके आंसर यह है कि नए पेक आकर्चक है नए पेक टिकाओ है वस्तु का दाम भी पहले से कम है वस्तु की गुणवत्ता से भी सुधार हुआ है इसका आंसर यही आता है दूसरा है शौक बड़ी चीज है क्या शौक शौक बड़ी चीज है उस पर वादवियाद कीजिए तो मुझे खाने मुझे अच्छे खाने कपड़ी पहने और खेलने का शौक है शौक पर आप वादवियाद कीजिए तो मुझे अच्छे खाने का कपड़ी पहनने का और खेलने का मुझे शौक है शौक पुरा करने के लिए मैं पैसो की परवा नहीं करता क्या शौक पुरा करने के लिए मैं पैसो की परवा नहीं करता का शोक आप अपना शोक पुरा करने के लिए कहा कहा जा सकते हैं दूर भी जा सकते हैं अपने वतन से भी अपने घाव से भी दूर जा सकते हैं शोक पुरा करने के लिए जिन्गी का मज़ा है शोक आपको पुरा करना है तो अच्छी जिन्गी है जिन्गी की अच्छी मज़ा तो शौक में है ये शौक बड़ी चीज है उनके आंसर थे अब तीसरा है पहले इस्तिमाल करें फिर विश्वास करें क्या तीसरा है पहले क्या करें इस्तिमाल करें फिर विश्वास करें इनके बारे में आप अपने वाशा में वाद विवाद करें पहले इस्तिमाल करें फिर विश्वास करें इस ही से पर आप वाद विवाद कीजिए तो इस्तिमाल करने पर ही हमें तो विश्वास होगा कोई भी वस्तु का इस्तिमाल यानि कि उपियो करने पर हमें उसका विश्वास होगा विश्वास होगा तो ही अच्छी विक्री होगी आप कोई भी विशे पर यानि कि कोई पर वस्तु का विश्वास होगा तो उसकी अच्छी विक्री होगी तो ही इस विध्यपन का लाब मेलेगा अच्छी विक्री होगी तो ही उनका अच्छा लाब मेलेगा चोथा है यहाँ पेट्रोल ही नहीं विश्वास भी मिलता है क्या चोथा है यहाँ पेट्रोल भी नहीं यहाँ पेट्रोल भी नहीं क्या मिलता है विश्वास भी मिलता है उनका इस विशे पर आप वाद विवाद तो आज कल हर चीज मिलावटी होती है क्या यहाँ पेट्रोल ही नहीं विश्वास भी मिलता है तो आज कल हर चीज मिलावटी होती है यहाँ पेट्रोल में लिखा मिलावट नहीं की जाती यहां टेट्रोल में कोई मिलावट की जाती नहीं है पांचवा है हम सीर्फ गहने ही नहीं बनाते रिष्टे भी बनाते क्या पांचवा है हम सीर्फ गहने ही नहीं रिष्टे भी बनाते क्या रिष्टे भी बनाते है पाच्वा है हम सिर्फ गहने ही नहीं बनाते रिष्टे भी बनाते है तो उनका इस विशे पर वाद विवाद आता है कि एक ही जग गहने बनाने से एक दुसरे से अच्छी जान पहचान हो जाती है गहने बनाने से एक दुसरे की अच्छी जान पहचान हो जाती है परस पर विश्वास बढ़ता है आपस में एक दुसरे पर परस पर विश्वास बढ़ता है पैसो के देल लेन में सुनियत रहती है गहरी मित्रता भी हो सकती है यहां रिष्टे बनाना कोई आसान बात नहीं है इसलिए गहरी मित्रदा भी हो सकती है छटा है पकाते है रसोई पिरोषते है प्यार क्या पकाते है रसोई पिरोषते है प्यार पकाते है रसोई और ते है प्यार पकाते हैं रसोई पिरोस्ते हैं प्यार तो हम स्वादिष्ट और पुष्टिक बोजन के लिए वहां जाते है एक बार खाकर तो देखे हमारे यहां का रूचिकर बोजर बोजर के स्वाद के साथ हमारी आत्मियता का भी अनुबव करें हमारे यहां हर व्यंजन मिलेगा वो प्यार के रस से भी बिगा होगा क्या पकाते हैं रसोई पिरोस्ते हैं प्यार तो हम स्वादिष्ट और पुष्टिक बोजर के लिए वहां जाते हैं एक बार खाकर तो दे हमारे यहां हर व्यंजन मिलेगा हर प्यार का रस भी होगा उनके बाद है अंदाज अपना अपना मेरे होनहार दोस्त अब आप बासा की पुश्ट भूमी पर कुछ खेल खेलने वाले हैं उदाहरन देखते जाए और खेलते जाए खेलते रहिए उदाहरन यहां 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 को यह उदाहरन शिडि प्रकार दिया हुआ है आपको सब्द सिधिया पूर्ण की है क्या सब्द सब्द सिधिया सिधिया पूर्ण कीजिए यहाँ एक नंबर पर है इस प्रकार भारत यहाँ भारत सालिन यह तीन तीन अक्षर का है इसलिए तो यह सब्द बनता है भारत दुसरा है तव माशा उनके बाद है सालिन उनके बाद है नशीब बहदूर रसना और नाताल लड़का काजल लगन और नगर इस प्रकार एसी तीन तीन वाले है इस प्रकार आपको यह सीडी पूर्ण करनी है इस प्रकार तो यहां भारत तमाशा इसलिए इस प्रकार की सब्द सुची सीडी आपको पूर्ण करी है दूसरी है इस नमबर पर है स्वत्तंत्रता जामुन नमक कसरत तलब बतक खबर और रबड इस प्रकार की शब्द सुची आपको पूर्ण करनी है अब कुछ सब्द यहां पर दिए गए है दिए गए वर्ण का उप्योकर सब्द बनाये क्या दिए गए वर्णो का उप्योकर सब्द बनाये यहां आपको एक उदारन तो दिया ही है उदारन है वर्ण इस प्रकार है म, र, क, न, अरियो तो उनका उदारन होता है मकान म, पसनाया और न, म, क, न, म, क, न, म, क, न, म, क, अब इस प्रकार र कम इसमें से रोकामा दूसरा है नमन नमाना कमर कमर यमन यमन नरक और नयान नरक और नयान तो रकम नमन कमर यमन नरक नयान उके उनके बाद दिये गए सब्दों में से एक सब्द हटाते जाएए और सार्षक सब्द बनाएए और उनका अर्थ लिखिए दिये गए सब्द में से एक सब्द को हटाते जाएए और उनका सार्थक ये सब्द दिये हुए है उन्हें में से क्या करना है आपको एक सब्द हटाना है और क्या करना है उनका सार्थक अर्थ ये गए सब्द में से एक एक सब्द हटाते जाईए और सार्थक सब्द बनाई और उसका अर्थ अर्थ लिखिए क्या अर्थ लिखना है आपको उदारन आपको यहां दिया गया है उदा के जरीए बुचाल बुचाल का अर्थ है बुकम्ब क्या उदारन आपको दिया है इसमें से चा निकाल कर एक सब्द भटाते चा हटाना है तो भूल क्या होता है भूल तो भूल का है खामे और गल्ती क्या गल्ती उनके बाद यह चाल निकाला तो भूल होआ अब यह दोनों निकाल दे चाल निकाल दे देखलो इसमें अब उनके बाद है जो दोहरा सब्द है क्या दो रहा दो रहा तो दो रहा तो जहां दो रहे मिलती है उनकार्थ है जहां दो रहे मिलती है उसे दो रहा कहते है क्या कहते है दो रहा अब दोहा रहा हटाता है दोहा एक सब्द हटा दिया दोहा तो एक प्रकार का क्या है वो एक चंद है क्या एक चंद ये रहा हटा दिया तो दोहा हुआ और अब दो, राहा हटा दिया तो दो, तो एक प्रकार की क्या है? एक संख्या है क्या? एक संख्या, उनके बाद एक शब्द है आराम, क्या होता है? आराम, आराम का अर्थ होता है, सार्थक शब्द होता है विश्राम, इस में से क्या निकाला जाता है? आरा, आरा का अर्थ होता है, आरा, मन निकाला जाता है, तो लकडी, लकडी, लकडी काटने का ओजार, क्या? काटने का ओजार, और राम, तो दसरत का अयोध्या के राजा, क्या? अयोध्या के राजा, अब उनके बाद, एक, ये दो, तिसरा है, भारत, क्या? भारत सब्द दिया हुआ है, तो भारत का अर्थ होता है, एक देश का नाम है, क्या? देश, देश का नाम है, और रन इकालकर भात होता है, तो पका हुआ, क्या? पका हुआ चावल, चावल, और उनके बाद होता है, रत, रत तो निल, लिन, क्या? लिन, अब चोथा है, किया है विवाद क्या विवाद का अर्थ होता है जगडा क्या जगडा और सिर्फ वाद वी निकाल कर तो वादता होता है मतलब क्या इस प्रकार यहां जो सब्द दिये थे उनका अर्थ मेंने बता दिया दिये गए वाक्य में से सब्द सुनकर नया वाक्य बनाए क्या यहां कुछ वाक्य दिये गए है और वाक्य में से आपको सब्द सुनकर नया वाक्य बनाए काजल ने देखा कि बिल्ली खुर्षी के नीचे बैठकर रोटी खा रही है काजल ने ये वाक्य दिया है वाक्य में से सब्द चुनकर जो वाक्य दिया है इनमें से आपको सब्द चुनना है और एक नया वाक्य बनाना है तो उनका वाक्य है कि काजल ने देखा कि बिल्ली खुर्षी के नीचे बैठ कर रोटी खा रही है तो उनका पहला वाक्य है बिल्ली खुर्षी के नीचे ही है जो वाक्य दिया है उनमें से सब्द लेना है और नया वाक्य बनाना है तो बिल्ली खुर्शी के नीचे ही है दूसरा वाक्य है काजल नीचे बैटकर रोटी खा रही है क्या काजल नीचे बैटकर रोटी खा रही है चौथा है काजल ने देखा की बिल्ली रोटी खा रही है चौथा है काजल ने देखा की बिल्ली है जो वाक्य दिया है इसमें से सब्द चुलकर आपको वाक्य बनाना है तो चोथा वाक्य है काजल ने देखा कि बिल्ली है और पांचवा वाक्य है काजल ने देखा कि खुर्सी है और चठा वाक्य है काजल नीचे बैठ रही है ये इस प्रकार जो वाक्य दिया था इसमें से क्या सब्द चुलकर नए वाक्य बनते हैं उनके बाद है एक पेरेग्राफ परिछेद है निमना लिखित परिछेद को पढ़िये और रिखांकी सब्दों का लिंग बदल कर परिछेद फिर से लिखे रिखांकी सब्द जो आपके पेरेग्राफ में यहां जो पेरेग्राफ दिया है इसमें से यहां यहां बिच में बिच में रिखांकीत किया गया है कुछ सब्दों को तो यह सब्दों को आप रिखांकी सब्दों का लिंग परिवर्तन करके परिछेद को फिर से पढ़ना है प मैं अपने बच्पन की गटना सुनाता हूँ एक बार मैं जोस में आ गया और एक हिरन का कान तोड़ दिया फिर गोडी की पुंच इतनी जोर से खिंची की उड़क गई बाद मैं मैंने मोर की गदन मरोड़ दी और सेर का मुझ खोल कर उसके दांत तोड़ दिये आपको यकिन नहीं होता गटना बिलकुल सच है आगे सुनिये आपको विश्वाज हो जाएगा मैं मैंने जैसे ही हाथी की सुन्ड पर हाथ रखा कि दुकान दार ने मुझे दो थपड मारे और हाथ खिज कर मुझे खिलोनों की दुकान से बाहर निकाल दिया एक पेरिगाफ था इस पेर परिवर्तन करके फिर से आपको परिछेद याने की परिग्राफ परिछेद को लिखना है तो जो लड़के ने कहा तो लड़के की जगर लिंक परिवर्तन क्या होता है लड़की लड़की ने कहा मैं तुम्हें अपने बच्पन की एक गठना सुनाती हूँ एक बार मैं जोस में आ गई और एक हिरनी का कान तोड़ दिया फिर गोड़े की फुंच इतनी जोर से खिंची कि उखड़ गई बाद में मैंने मोरनी की घरदन मरोड़ दी और क्या हुआ सेरनी का मुँ खोल कर उनके दात तोड़ दिये आपको यकी नहीं होता गटना बिलकुल सच है आगे सुनिए आपको विश्वास हो जाएगा मैंने जैसे ही हाथे की लिंग परिवत्तन होता है हाथे नहीं लेकिन यहां हाथे नहीं की सुन्ड़ पर हाथ रखा की दुकान दार ने मुझे दो थपड मारे और हाथ खिच कर मु यह पेरेग्राफ था पेरेग्राफ का लिंग परिवर्तन मैंने आपको बता दिया अब योग्यता विस्तार में आप जाते हैं वहाँ एक निम्नल इखित एक व्यक्ति संथ के पास गया और योग्यता विस्तार में कुछ बाते हैं योग्यता विस्तार में एक व्यक्ति एक संत के पास गया उसने संत से पुछा मैं परमात्मा के किस स्वरुक का स्मरण करू बताए संत ने उसे नाम न दे कर निमनलिखित पहेली कही क्या निमनलिखित पहेली कही एक एक संत ने एक संत एक व्यक्ति एक संत के पास गया उसने संत से पुछा मैं परमात्मा के किस निम्ला लिकित पहेली, संत ने एक पहेली दी, आप बताएए कि संत ने किसका सुमरन करने को कहा होगा, पहेली है अजा, अजा सहेली तार ही पूर, उस जननी भर्थार, क्या, जननी भर्थार, उस पुत्र के मित्र को भल ले बार-बार, इधर अजा यानी बक्री, रिपू, यानी सत्रू, भर्थार यानी पती, भर्थार यानी पती, एक संत ने, एक व्यक्ती को, संत ने, एक व्यक्ती ने संत से कहा कि मैं परमात्मा को किस स्मरन में पूजू, या इसका स्मरन करो, तो संत ने उसे नीमन लिखित ये पहेली, क्या, ये पहेली दे, और कहा कि इस प्रकार तुम परमात्मा का स्मरन करो, यहां, अजा सहेली तार रिपू, उस जननी भर्थार, उस पुत्र के मित्र को बल दे बार बार, तो यहां यजा, यानि की, संस्कृत का सब्द है, अजा यानि बकरी, रिपू यानि सत्रू, और बर्थार यानि पती, तो उनका क्या अर्थ होगा, तो इस पहली में इस प्रकार का अर्थ होता है, इस पहली में अजा, बकरी की सहेली है, बेड का दुश्मन गाडर, एक प्रकार की वनस्वति, की जननी धर्ति का पती, इंद्रदेव का पुत्र, अर्जुन के मित्र सिक्रुष्ण को बार-बार बजने की बात कही गई है, कहां इस पहली में संत ने इस व्यक्ति को इस प्रकार बताया कि अजा सहली तारीपू उस जननी बर्थार उस पुत्र के मित्र को भल दे बार बार संत कहते हैं कि हे व्यक्ति अजा यानि बक्री की सहली बेड और बेड का दुश्मन है गाडर एक प्रकार की वनस्पति की जननी यानि की धर्ती माता और धर्ती माता का पती है इंद्रदेव और इंद्रदेव का पुत्र है अर्जुन और अर्जुन के मित्रह सिक्रिश्न को ब बार-बार बजने की बात यहां इस पहले में बताई हैं तो विद्यार्थी मित्रों आपको यह अंदाज अपना इकाई आपको समझ में आई होगी आप भी कोई विशय में अपनी वाद विवाद के बारे में इस विशय पर चर्चा किजिए और अपने गिन्यान को आगे बढ आपने जेहिन जे भारत